अरब आक्रांताओं के भारत में अंग्रेजों से भी अधिक अत्याचार, भाग तीन। ये एपिसोड आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब करें, दोस्तों को शेयर करें और पुरातन जानकारियों को कई जगह सेंड भी करें। भाग दो तक हमने बता दिया था कि अरब आक्रांता धीरे धीरे भारत को लूट कर भी ले गए और वो यहाँ पैर भी जमाने लगे। यहाँ तक कि आक्रांताओं की कई पीढ़ियाँ अब अधिकांश भारत के भूभाग पर राज करने लगी। भरत खंडे हम पहले ही कह चुके हैं, भारत खंड खंड था। बारह सौ रजवाड़े, जागीरदार, नवाब, राजा, इस प्रकार के लोग थे। जहांगीर का शासन जब भारत में चल रहा था, तब जहांगीर ने ही सर्वप्रथम अंग्रेजों को भारत आने की अनुमति दी थी। मुगल दरबार में जाने वाला प्रथम अंग्रेज कैप्टन हाकिंस था, जो जेम्स प्रथम के राजदूत के रूप में अप्रैल 1609 में जहांगीर के दरबार में गया, क्योंकि 31 दिसंबर 1600 ईस्वी में इंग्लैंड में ईस्ट इंडिया कंपनी तैयार हो चुकी थी और 1600 ईस्वी में ही इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ ने ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापार के लिए अधिकार पत्र दे दिया था। अब जहांगीर ने 1613 में एक फरमान जारी करके अंग्रेजों को सूरत में बसने के लिए थॉमस एल्डवर्थ थॉमस एल्डवर्थ के अधीन व्यापारिक कोठी यानी फैक्ट्री खोलने की व्यापारिक अनुमति दे दी। इसके बाद शुरुआती दौर में तो कंपनी ने व्यापार ही किया, क्योंकि शुरू में कंपनी में 217 ही साझीदार थे, जो संख्या बाद में हजारों में हो गई। ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में कपड़े आदि का व्यापार करके धीरे धीरे मालदार होने लगी। कंपनी भारत से एक रुपया किलो में यदि कपास ले जाती तो कपड़ा लाकर बीस रुपया किलो में बिकता था, यानी कच्चे माल से पक्के माल की कीमत बीस गुनी अधिक होती थी।
पचास रुपया किलो यदि रेशम ले जाती थी तो कपड़ा एक हज़ार रुपया किलो अर्थात बीस गुने मूल्य में बिकता था। यही कंपनी के मालामाल होने का कारण था। कंपनी ने अब ये देखा कि भारत में परस्पर राजाओं में फूट है, उनमें एकता नहीं है, तो उन्होंने भारत के राजाओं को ही परस्पर लड़ाना शुरू कर दिया तथा कंपनी उधार रूप में एक राजा की सहायता कर दी और दूसरे से युद्ध लड़ाती थी। इस प्रकार ईस्ट इंडिया कंपनी ने अब बजाय व्यापार पर अधिक समय व्यतीत न करके राजाओं को भारत में लड़ाना शुरू कर दिया। तभी सन 1632 ईस्वी में गोलकुंडा के सुल्तान ने अंग्रेजों को एक सुनहरा फरमान यानी गोल्डन ऑर्डर दिया, जिसके अनुसार 500 पैगोडा, उस समय की तत्कालिक मुद्रा 500 पैगोडा वार्षिक कर देकर गोलकुंडा राज के बंदरगाह पर स्वतंत्रतापूर्वक व्यापार करने का अधिकार दे दिया। मुगल साम्राज्यों में उस समय बंगाल प्रांत सबसे अधिक संपन्न प्रांत था। वहां का सुल्तान मुर्शिद कुली खां था, जिसे कुछ धन देकर अंग्रेजों ने अपने कब्जे में ले लिया तथा मुर्शिद को सालाना कुछ धन बांध दिया खर्चा इत्यादि देने के लिए। वो उस पर रजामंद हो गया। साम दाम दंड भेद चारों नीतियां अंग्रेज अपनाते थे। वो हमारे देसी राजाओं से कहते थे कि आपको क्या है, आप दो लाख रुपया घर बैठे अपना खर्चा लीजिए, बाकी राजस्व वसूली, लगान वसूली, अन्य करों की वसूली हम स्वयं करेंगे और आपको घर बैठे खर्चा मिलेगा। परंतु वास्तविकता कुछ और थी। मान लीजिए उस राजा को दो लाख रुपया वार्षिक दे दिया तो कम से कम कंपनी दस लाख रुपया किसानों से, छोटे उद्योगों से और भारत के निवासियों से वसूल भी करती थी। इस प्रकार साम दाम दंड भेद चारों नीतियां अपनाकर अंग्रेजों ने एक एक करके भारत के रजवाड़ों पर अपना अधिकार जमाना शुरू कर दिया। परंतु कुछ समय बाद जब ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकारियों ने देखा, बड़े बुद्धिमान थे वो लोग, कि ये नीतियां फेल हो रही हैं, तो उन्होंने पांचवा हथकंडा अपनाया।
पांचवा हथकंडा उनका यह था कि उनकी एक नीति ये थी, डिवाइड एंड रूल, फूट डालो और शासन करो। राज्यों को आपस में लड़ाओ, उनमें फूट डालो और उन पर राज्य करो। बंगाल की भांति धीरे धीरे कई राज्य उन्होंने कब्जा लिए और नवाबों को खर्चा बाँध देते थे, राज्य उनका होता था। और एक सातिर अंग्रेजी शासक डलहौजी नाम का, तो उसकी डलहौजी नाम का था, हड़प नीति विश्व प्रसिद्ध थी। हड़प नीति के तहत ही उसने येन केन प्रकारेण राज्य हड़पने के हथकंडे अपनाए थे। मान लीजिए उदाहरण के तौर पर किसी राज्य के राजा की मृत्यु हो जाती है तो वो राज्य फिर अंग्रेजों का हो गया, उसको लावारिस घोषित करके छीन लेते थे। दक्षिण भारत की रानी चेन्नम्मा का राज्य कित्तूर इसी प्रकार छीना गया। उत्तर भारत में झांसी का राज्य राव गंगाधर की मृत्यु के बाद लक्ष्मीबाई से इसी प्रकार से छीना गया। उसमें सुभद्रा कुमारी चौहान ने लिखा भी है कि लावारिस का बारिश बनकर ब्रिटिश राज झांसी आया। इस प्रकार सने ही सने अंग्रेजों ने पूरा भारत कब्जा लिया और पूरे भारत को राजा और रजवाड़ों को जीत करके अखंड बना दिया तथा स्वयं राज करने लगे। उस समय अंग्रेजों की ये सोच थी कि हम भारत पर सदैव राज्य करेंगे और भारत सदा हमारा गुलाम रहेगा। इसीलिए उन्होंने दोहन के साथ साथ भारत में विकास कार्य भी प्रारंभ कर दिए। उन्हें ऐसा अंदाज नहीं था कि हमें भारत छोड़ना भी पड़ सकता है। इसीलिए उन्होंने हमारे उद्देश्य से नहीं, अपने उद्देश्य से विकास कार्य युद्ध स्तर पर प्रारंभ किए। भावना, दुर्भावना, सद्भावना अलग अलग विचारधाराएँ होती हैं। कभी कभी सद्भावना दुर्भावना में और दुर्भावना सद्भावना में बदल जाती है। अंग्रेजों की भावना यह थी कि भारतीय लोग हमारे गुलाम रहेंगे, हम इन पर राज्य करेंगे, हमें अपनी सुविधा के लिए आवागमन के लिए सड़कें चाहिए, अपनी सुविधा के लिए पुल चाहिए, अपनी सुविधा हेतु हमें रेल चाहिए, डाक संचार व्यवस्था चाहिए, शिक्षा भी चाहिए। और अंग्रेजों ने मुनाफा कमाने की दृष्टि से भारत में औद्योगिक फैक्ट्रियाँ भी खोलनी शुरू कर दी। यहाँ तक कि तकनीकी ज्ञान और तकनीकी शिक्षा और तकनीकी कार्यक्रमों के अलावा हवाई जहाज जैसी सुविधा भी भारत में प्रारंभ कर दी।
अब धीरे धीरे आवागमन के जब साधन बढ़ गए, क्योंकि पहले घुड़सवार ही एक सवारी थी या पैदल, अब रेलगाड़ी अंग्रेजों के द्वारा चला दी गई तो धीरे धीरे देश में चेतना आनी प्रारंभ हो गई। शिक्षा के प्रादुर्भाव से जो लोग पहले ये सोचते थे कि हमें राज्य से क्या मतलब, हमें तो मात्र अपना घर और अपनी खेती की रखवाली करनी है। पहले लोग लोगों की सोच भी यही थी और इसके अलावा यदि कुछ चाहते तो वो कर भी नहीं सकते थे, क्योंकि आवागमन के साधन नहीं थे, एकत्र होने का जरिया नहीं था, सूचना देने का माध्यम नहीं था। विकास के साथ साथ ही सब कुछ संभव हुआ। अब धीरे धीरे युवा पीढ़ी के लोग और छात्र लोग ये सोचने लगे कि पूरा भारत हमारा है, और जब पूरा भारत हमारा है तो हम इस पर राज करेंगे। लोकमान्य तिलक के मन में विचार आया था कि स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है। लाला लाजपत राय में भावना आई थी कि भारत हमारा है। गांधी, सुभाष शेखर, पंडित मदन मोहन मालवीय, चौधरी चरण सिंह के मन में भावना आ गई थी कि देश हमारा है, हमें ही राज करना चाहिए। छात्राओं और युवाओं की सोच ने देश में हजारों नहीं लाखों की संख्या में सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, राजगुरु, पंडित राम प्रसाद बिस्मिल, ठाकुर रोशन सिंह, राजेंद्र लाहिड़ी, वीर सावरकर, सरदार पटेल, महात्मा गांधी, मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद पाल, जवाहरलाल नेहरू, चौधरी चरण सिंह, लाल बहादुर शास्त्री जैसे लाखों देशभक्त पैदा हो चुके थे। और मंगल पांडे नाम के एक भारतीय देशी सैनिक ने योजना से पूर्व ही मार्च अठारह सौ सत्तावन में आज़ादी हेतु अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध का बिगुल बजा दिया। आज़ादी की लड़ाई यद्यपि हमारी परस्पर फूट और एकता और अखंडता का अभाव और अंग्रेजों की चालाकी कारण लंबी छिड़ी। अंग्रेजों की एक चालाकी ये भी हुआ करती थी कि हमारे क्रांतिकारियों को वो अफवाहें फैलाकर पब्लिक से, जनता जनार्दन से अनुग्रह करते थे कि तुम्हारे घर में रात में जो डकैती डालने आते हैं यही क्रांतिकारी नहीं है, ये डकैत हैं। और ऐसा एक उदाहरण पश्चिम बंगाल में मिला भी।
कि हथियार लूट करके थाने से जब क्रांतिकारी चटगांव की पहाड़ियों पर चढ़ गए और अंग्रेजी पुलिस वहाँ फेल हुई, सेना भी फेल हुई, तब उन्होंने डेढ़ सौ, दो सौ क्रांतिकारियों को काबू में करने के लिए ग्रामीणों का सहारा लिया और आसपास के गांव में अफवाहें अंग्रेजों के द्वारा फैलाई गईं कि तुम्हारे घरों में जो डाका डालते हैं वो डकैत चटगांव की पहाड़ी पर चढ़े हुए हैं। तो क्रांतिकारियों की बजाय मदद करने के गांव वालों ने ही स्वयं उनसे युद्ध किया और क्रांतिकारियों को उल्टे मारा, क्योंकि वो घट-घट का रास्ता वहां जानते थे। परिणाम स्वरूप महात्मा गांधी ने हल्का सा जो देश की जनता चाहती थी ढोंग का सहारा लिया, महात्मा का भेष धरा, क्योंकि यहाँ की जनता अंधविश्वासी के होने के कारण महात्मा साधु संतों पर ज़्यादा विश्वास करती थी। एक अंग्रेज ने कहा भी था कि ये तो सपेरों का देश है। तो महात्मा गांधी ने वही रूप धारण किया जो जनता चाहती थी और उनकी आवाज़ पर भीड़ एकत्र होना शुरू हो गई। दबाव बढ़ता गया। उधर सुभाष ने विदेशों से दबाव बढ़ाया, उधर गांधी जी दबाव बढ़ा रहे थे, इधर क्रांतिकारी अंग्रेजों की हत्याएं कर रहे थे, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह जैसे लोग भी युद्ध कर रहे थे। और चौथा प्रेशर यानी दबाव द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अमेरिका का भी था। अब भारत ने उस समय अंग्रेजों की मदद की थी, तो अमेरिका ने कहा था कि भाई अब आप भारत को आज़ाद कर दो, क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध में भारत ने तुम्हारी मदद की है। इस प्रकार चौतरफा दबाव से घिर जाने के कारण 15 अगस्त सन उन्नीस सौ सैंतालीस को अंग्रेजों को भारत आज़ाद करना पड़ा। हम्म। आज़ादी की ये लड़ाई 90 वर्ष इसलिए चली कि हम में एकता और अखंडता का भाव रहा, परंतु फिर भी 15 अगस्त सन उन्नीस सौ सैंतालीस को जब भारत आज़ाद हुआ तब भी आज़ादी के समय एक नया विवाद खड़ा हो गया। वो विवाद था मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा पैदा किया गया। अंग्रेज भी तमाशा देखते थे। लॉर्ड माउंटबेटन जो भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे, उन्होंने कहा कि भाई हिंदुओं को राज मिल रहा है कांग्रेस को, तुम अब मुस्लिम लीग भी कुछ मांगो। तो मोहम्मद अली जिन्ना भारत का प्रधानमंत्री बनने की जिद पर अड़ गए। और यदि किसी कारण मोहम्मद अली जिन्ना प्रधानमंत्री बन जाते तो शायद हिंदुओं को राज आना फिर असंभव हो जाता। कर्णधारों ने ये सोचा उसमें बुद्धिजीवी लोग, हरदयाल एम्बे, पंडित मदन मोहन मालवीय, सरदार वल्लभ भाई पटेल जैसे विद्वान थे। उन्होंने सलाह मशवरा करके कहा कि गांधी जी, इस जिन्ना को दूसरा देश ही दे दो। यानी कि जिन्ना की जिद थी कि यदि मुझे भारत का प्रधानमंत्री न बनाया गया तो मेरे लिए अलग देश पाकिस्तान दे दिया जाए। ऐसा ही हुआ, अलग देश पाकिस्तान उसे दे दिया गया। परंतु हमारे कर्णधार, मैं किसी का नाम न लेके एक साधारण भाष कहूँ, बात कहूँगा, क्योंकि जो भी कर्णधार थे या जो भी गलतियाँ हुई, होती हैं, करने वालों से ही होती हैं गलतियाँ भी। यहाँ हमारे कर्णधार एक गलती कर गए, जब पाकिस्तान बनकर देश के दो टुकड़े बन ही गए थे, तब सभी मुस्लिम पाकिस्तान जाते और सभी हिंदू हिंदुस्तान आते, तो स्पष्ट बंटवारा होता। ये खिचड़ी बंटवारा नहीं होता। किसी परिस्थितिवश या किसी कारणवश हुआ हो, परंतु ये देश के हित में सदैव के लिए बुरा हुआ। इस प्रकार अंग्रेजों द्वारा भारत को लूटा तो गया, परंतु विकास भी किया गया। जहां लाभ होता है वहां हानि भी होती है, जहां गुण होते हैं वहां दोष भी होते हैं। और तुलसीदास ने कहा भी है कि हानि जा लाभ जीवन मरण यस अपयस विधिहात। कुछ चीजें फिर अंत में मजबूरी में विधाता के ऊपर छोड़नी पड़ती हैं। इस प्रकार अंग्रेजों को, अंग्रेजों द्वारा भारत को लूटा तो गया, परंतु उत्थान भी किया गया। भारत को अखंड अर्थात एक बनाया गया। पाँच रियासतें थीं, यद्यपि माउंटबेटन ने पाँच रियासतों सहित ही भारतीय उपनिवेश को बहाल किया था, परंतु भारत के एक वीर सरदार वल्लभ भाई पटेल के सौजन्य से भारत एक ही रहा। तत्कालीन समय में वो भारत के गृह मंत्री बने थे और उन्हें आप सर्वे सर्वा सुपरसीड कर दिया था उन्होंने। कई लोग चाह रहे थे हमारा राज अलग है, हमारा नहीं, किसी का कुछ नहीं, भारत एक है, एक रहेगा, अखंड है, अखंड रहेगा। इस प्रकार अंग्रेज तथा इस प्रकार अंग्रेज एक भारत के लिए पॉजिटिव सोच ये कर गए कि मुगल आक्रांताओं से राज छीनकर देश के मूल निवासी हिंदुओं को दे गए। जय हिंद, जय भारत।